हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? सो डिस्कस करने जा रहे हैं आज एक ऐसा केस है जो कि रिलेटेड है इंडियन पिनल कोड के one of the most important topics में से, पब्लिक न्यूसेंस। देखिए, ये पब्लिक न्यूसेंस का टॉपिक इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है कि ये डिफरेंट एग्जाम्स में मोस्ट फ्रीक्वेंटली पूछ लिया जाता है, तो आप इस वीडियो को स्किप करना बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकते। सो, हमेशा की तरह आपके सामने हर एक चीज़ को बारीकी से समझाया जाएगा, वीडियो पूरा देखिएगा। सबसे पहले इस केस का नाम डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, mister X versus hospital Z 2002। देखिए, हैरान होने वाली कोई भी बात नहीं है, पार्टी के नाम इस तरीके से इसलिए दिए गए हैं क्योंकि ये कुछ ऐसे तरीके का केस है जिसमें पार्टीज के नेम जो कि हैं एक्यूज्ड और विक्टिम, उनके नेम्स को डिस्क्लोज नहीं किया गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब कुछ फैक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं जो कि इस केस से रिलेटेड है। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, ये है mister X. Basically mister X इस केस में होते हैं पिटिशनर और ये है मिस वाई। अब मिस्टर एक्स और मिस वाई एक बॉन्ड शेयर कर रहे होते हैं, पर्टिकुलरली एक रिलेशनशिप में होते हैं और ये अपनी रिलेशनशिप को फर्दर प्रोसीड करते हुए शादी करना चाहते हैं। लेकिन क्या ये शादी करना इतना आसान होगा, जानते हैं आगे। सो, एक दिन मिस वाई हॉस्पिटल विजिट करती हैं जहां पे वो एक डॉक्टर से मिलती हैं। अब हैरान कर देने वाली चीज़ यहाँ ये है कि मिस वाई जिस डॉक्टर से मिलती है वो डॉक्टर मिस्टर एक्स के भी डॉक्टर होते हैं। जब मिस वाई उन डॉक्टर से मिलती है तो वो डॉक्टर मिस वाई को ये बताते हैं कि मिस्टर एक्स जिनसे मिस वाई शादी करने वाली हैं वो mister X H I V positive हैं। अब ये चीज़ बहुत हैरान कर देने वाली है कि इस चीज़ को मिस्टर एक्स ने कंसील किया मिस्टर वाई के साथ, मतलब मिस्टर एक्स जो कि एच I V positive थे वो कंसीलमेंट, उस चीज़ को छुपाया मिस्टर एक्स ने मिस्टर वाई से। अब इसी चीज़ के चलते वो आगे उनसे शादी करने वाले थे। जैसा कि मैंने आपको पिछली स्लाइड्स में बताया था कि शादी करना क्या सही में इतना सिंपल होगा। देखिए, एच I V positive का एंगल आने से श्योरली ये चीज़ इतनी सिंपल नहीं रहेगी। देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मिस्टर एक्स एचआईवी पॉजिटिव थे, उन्होंने ये चीज़ कंसील की, कंसीलमेंट किया, मतलब मिस्टर एक्स ने ये चीज़ मिस्टर वाई के साथ छुपाई। तो इसी चीज़ के चलते होना क्या था कि जो बॉन्ड और रिलेशनशिप मिस्टर एक्स और मिस वाई शेयर कर रहे थे वो टूट जाता है। ऑब्वियस सी बात है, जब बॉन्ड और रिलेशनशिप जो था वो टूट जाएगा तो आगे शादी नहीं हो पाएगी। तो अब ये मैटर बॉन्ड और रिलेशनशिप टूटने तक ही लिमिटेड नहीं था। मिस वाई अब करती क्या है, मिस्टर एक्स की एचआईवी पॉजिटिव डिसीज के बारे में सबको बताने लग जाती हैं और नतीजा क्या होता है कि जो मिस्टर एक्स हैं वो सोसाइटी के द्वारा ऑब्स्ट्रक्ट कर दिए जाते हैं, मतलब इग्नोर कर दिए जाते हैं। अब ये चीज़ थोड़ी यहाँ पे अजीब लगती है कि एक पर्टिकुलर पर्सन की डिसीज़ के बारे में आप पूरी दुनिया को बता रहे हैं, जिसके चलते ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं सोसाइटी उस पर्सन को इग्नोर करने लग जाती है, ऑब्स्ट्रक्ट करने लग जाती है। देखिए, किसी भी मैरिज को सोलमनाइज करने के लिए एक बेसिक क्राइटेरिया ये होता है कि दोनों पार्टनर किसी भी तरीके के फैक्ट का कंसीलमेंट ना करे, मतलब जो भी चीज़ें हैं उसे सीक्रेट ना रखें और एक दूसरे के साथ शेयर करें, चाहे वो किसी डिसीज़ के बारे में ही हो। लेकिन while on the other hand ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है कि अगर कोई पर्सन किसी डिसीज़ से सफ़र कर रहा है तो आप उस डिसीज़ के बारे में, जो कि इस केस में एक काफ़ी सीरियस डिसीज़ है, आप उस डिसीज़ के बारे में पूरी सोसाइटी को ना बताएँ, जिससे अल्टीमेटली होगा क्या कि वो पर्सन सोसाइटी के द्वारा ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया जाएगा, इग्नोर कर दिया जाएगा और सोसाइटी उस पर्सन को एक अलग नज़रिए से देखेगी। तो ये चीज़ें बोथ वेज चलती हैं। सो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मिस वाई को डॉक्टर ने ये बताया कि मिस्टर एक्स एचआईवी पॉजिटिव हैं, जिसके चलते मिस वाई अपने सभी बॉन्ड और रिलेशनशिप मिस्टर एक्स के साथ खत्म कर देती हैं। मिस्टर एक्स ऑब्स्ट्रक्ट कर दिए जाते हैं, इग्नोर कर दिए जाते हैं by the society. Mister X इन सभी चीज़ों से तंग आकर केस फाइल करते हैं उस हॉस्पिटल के अगेंस्ट जिस हॉस्पिटल से वो डॉक्टर बिलोंग करता था, क्योंकि उस डॉक्टर ने एचआईवी डिसीज जो थी मिस्टर एक्स को, उस फैक्ट को यहाँ डिस्क्लोज कर दिया था। अब ध्यान देने वाली बात यहाँ यह है कि इस डिस्क्लोजर के चलते डॉक्टर को पनिश किया जाएगा या कोई और एंगल इस केस में निकल कर आएगा। सो वीडियो में फर्दर प्रोसीड करने से पहले ये जान लेते हैं कि पब्लिक न्यूसेंस होता क्या है। So public nuisance section 268 of Indian penal code में मेंशन है। देखिए, पब्लिक न्यूसेंस की डेफिनेशन से पहले पब्लिक न्यूसेंस का जनरल मीनिंग होता है कि पब्लिक को परेशान करना। कोई भी एक पर्सन एक ऐसी चीज करता है जिस चीज के चलते वो दूसरे पर्सन को अनॉय कर रहा हो, किसी पर्सन को परेशान करने के लिए कोई चीज कर रहा हो। अब डेफिनेशन पे आते हैं, जैसा कि आप सब देख सकते हैं, a person is guilty of a public nuisance who does any act. मतलब एक पर्सन पब्लिक न्यूसेंस का गिल्टी तब माना जाएगा जब वो कोई ऐसा एक्ट कर रहा है या कोई ऐसी चीज नहीं कर रहा है जो उसे करनी चाहिए, मतलब इलीगल ओमिशन। जो एक्ट या जो इलीगल ओमिशन वहां रहने वाली जनरल पब्लिक या जनरल लोग जो वहां रह रहे हैं उन्हें किसी भी तरह की इंजरी, डेंजर या एनोएंस पहुंचाए, इस चीज को कहते हैं पब्लिक न्यूसेंस। अब पब्लिक न्यूसेंस एक और इंपॉर्टेंट सिचुएशन में फॉल हो सकता है, जब कोई पर्सन अपना कोई पब्लिक राइट एक्सरसाइज कर रहा हो, तब उस पर्सन को अगर कोई दूसरा पर्सन या कोई ऑब्स्ट्रक्शन, कोई इंजरी या कोई डेंजर या फिर कोई एनोएंस पहुंचा रहा हो जिसके चलते वो अपना पब्लिक राइट ढंग से यूज ना कर पा रहा हो, तो इस चीज को भी पब्लिक न्यूसेंस ही कंसीडर किया जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज जो इस पब्लिक न्यूसेंस के एम्बिट में फॉल करती है कि न्यूसेंस भले ही कन्वीनियंस ही क्यों ना पहुंचा रहा हो या कोई एडवांटेज ही क्यों ना पहुंचा रहा हो, उस न्यूसेंस को एक्सक्यूज नहीं किया जाएगा। मान लीजिए कोई ऐसा न्यूसेंस है, कोई ऐसा एनोएंस है, मतलब किसी भी तरह की कोई ऐसी चीज़ है जो किसी को तंग कर रही है, अगर वो चीज़ कन्वीनियंस ही क्यों ना पहुंचा रही हो किसी को या एडवांटेज ही क्यों ना पहुंचा रही हो, तब उस चीज़ को यही माना जाएगा कि वो दूसरे को तंग कर रही है, मतलब उसको न्यूसेंस ही माना जाएगा।
उसे एक्सक्यूज नहीं किया जाएगा। तो आज जो हम केस डिस्कस कर रहे हैं वो section 270 of Indian penal code में फॉल करता है। तो section 270 of Indian penal code क्या कहता है ये भी जान लेते हैं। सेक्शन 270 आईपीसी सिंपली बात करता है malignant act likely to spread infection of disease dangerous to life. मतलब एक ऐसा एक्ट जो कि किया जा रहा है किसी डिसीज के इन्फेक्शन को फैलाने के लिए, जो इन्फेक्शन ह्यूमन लाइफ के लिए डेंजरस हो सकता है। अब यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये जो भी एक्ट किया जा रहा है एक पर्सन के द्वारा वो मैलिग्नेंटली किया जा रहा है। मतलब उस पर्सन को पता है कि वो अगर इस डिसीज का इन्फेक्शन स्प्रेड करेगा दूसरे पर तो दूसरे की जान को खतरा हो सकता है। एक, एक बार इस प्रोविजन की लैंग्वेज देख लेते हैं। Whoever malignantly does any act which is and which he knows or has a reason to believe to be likely to spread the infection of any disease. मतलब एक पर्सन को पता है कि वो कोई ऐसा एक्ट करेगा जिस एक्ट से किसी डिसीज का इन्फेक्शन दूसरे पर्सन को फैल सकता है और ये स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन उस दूसरे पर्सन की जान के लिए डेंजरस हो सकता है। अब यहाँ पे जैसा कि आप सब देख रहे हैं विच ही नोज और has a reason to believe, मतलब एक पर्सन को ये पता है या वो ये जानता है कि इस डिसीज के इन्फेक्शन को फैलाने से दूसरे पर्सन की जान को खतरा हो सकता है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे इंटेंशनली चीजें हो रही हैं। तो इसी चीज के चलते जो भी पर्सन ऐसा एक्ट करेगा उसे पनिश किया जाएगा for a imprisonment which may extend to two years, या उसे फाइन भी देना पड़ सकता है, या उसे इम्प्रिजनमेंट और फाइन दोनों चीजें बियर करनी पड़ सकती हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है इस केस के कंटेक्स्ट के रिगार्डिंग। तो अगर हम section 270 of Indian penal code को इस केस की सिचुएशन के साथ ढाल कर देखें तो जैसा कि आप सब जान सकते हैं कि मिस्टर एक्स को ये पता था कि वो एच आई वी पॉजिटिव है। अब इस चीज को जानते हुए भी मिस्टर एक्स मिस वाई के साथ शादी करना चाहते थे। यहाँ पूरी पूरी पॉसिबिलिटी थी कि मिस वाई और मिस्टर एक्स की शादी के बाद मिस्टर एक्स का ये एच आई वी डिसीज का इन्फेक्शन मिस वाई पर स्प्रेड कर जाए और मिस वाई की जान को यहाँ खतरा भी हो सकता था। तो ये चीज section 270 of Indian penal code के एम्बिट में तो जरूर फॉल करती है, लेकिन देखने वाली चीज यहाँ ये भी है कि कोर्ट की जजमेंट किस तरीके से सामने निकल कर आती है। तो जब इस केस को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा हियर किया जाता है तो फाइनली ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट अपनी जजमेंट देते हुए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हमारे सामने मेंशन करते हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ये कहते हैं कि जो पेशेंट और डॉक्टर के बीच का रिलेशनशिप है उनमें जो भी चीजें होती हैं वो कॉन्फिडेंशियल रहनी चाहिए, उनको सीक्रेटली केप्ट किया जाना चाहिए और उन्हें डिस्क्लोज नहीं किया जाना चाहिए। और तो और जो भी चीजें यहाँ पेशेंट और डॉक्टर के बीच शेयर होती है उन्हें रिस्पेक्ट किया जाना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पेशेंट और डॉक्टर के बीच उनकी पेशेंट की डिसीज के चलते कोई भी यहाँ पे चीज़ें अगर डिस्कस हो रही हैं तो उन्हें डिस्क्लोज कर दिया जाएगा। ये चीज़ यहाँ बिल्कुल भी अलाउ नहीं है। लेकिन while on the other hand इस केस की सेंसिटिविटी देखते हुए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट यहाँ ये भी कहते हैं कि कॉन्फिडेंशियलिटी से भी जरूरी एक चीज़ है जो कि आर्टिकल 21 हमें प्रोवाइड करता है, जो कि है राइट टू लाइफ। अगर हम यहाँ कॉन्फिडेंशियलिटी देखें मिस्टर एक्स की डिसीज को लेकर जो कि डिस्क्लोज की गई थी डॉक्टर के द्वारा, तो उस कॉन्फिडेंशियलिटी से भी ज्यादा जरूरी चीज जो यहाँ एग्जिस्ट करती है वो है मिस वाई की जान। देखिए, अगर मान लीजिए डॉक्टर डिस्क्लोज नहीं करते मिस वाई को कि मिस्टर एक्स एचआईवी पॉजिटिव है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे मिस वाई शादी कर लेती मिस्टर एक्स से, और उनकी शादी के बाद ये पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी थी कि वो एचआईवी की डिसीज का वायरस मिस वाई को स्प्रेड हो जाता और कहीं ना कहीं उनकी लाइफ खतरे में आ जाती। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट भी यहाँ यही चीज़ कह रहे हैं कि रिलेशनशिप जो है डॉक्टर और पेशेंट की, उसमें कॉन्फिडेंशियलिटी, रिस्पेक्ट, सीक्रेसी और जो भी फैक्ट्स हैं पेशेंट और डॉक्टर के बीच जो भी चीज़ें शेयर होती हैं उन्हें डिस्क्लोज नहीं किया जाना चाहिए। ये चीज़ पूरी तरीके से यहाँ पे फॉलो होनी चाहिए। लेकिन इस केस की सेंसिटिविटी देखते हुए यहाँ आर्टिकल 21 ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है over confidentiality of patient and doctor, क्योंकि यहाँ पे मिस वाई की जान का सवाल था। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो, मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जिस इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ गैदर करने आए होंगे वो आपको मिली होगी। Have a great day.